rahul gandhi के साथ bharat jodo yatra में अब तक कई बड़ी बड़ी सेलिब्रिटी शामिल हो चुकी हैं। राहुल की इस पदयात्रा की अब तक हर कोई तारीफ कर रहा है। कई बार बीजेपी की तरफ से कड़े हमले भी देखने को मिलते हैं और इसको कांग्रेस बीजेपी की बौखलाहट कहते नजर आती है। बीजेपी के कई बड़े नेता bharat jodo yatra की आलोचना करते हुए राहुल गांधी पर लगातार हमलावर रहे हैं, लेकिन कांग्रेस पर निशाना साधने के चक्कर में कई बार बीजेपी भी ट्रोल हुई है। एक बार फिर ऐसा ही देखने को मिला है। bharat jodo yatra को फोटो सेशन कहकर ट्रोल हुए उत्तर प्रदेश के डिप्टी सीएम Keshav Prasad Maurya. कांग्रेस नेताओं ने जमकर उन पर निशाना साधा है। अब इसमें बात सिर्फ इतनी नहीं है कि यूजर्स ट्रोल करते हैं या बात गलत लगती है, ये भी देखने वाली बात है कि कांग्रेस जमीन के साथ साथ में अब IT cell के लिहाज से या सोशल मीडिया पर भी जमकर एक्टिव हो गई है। यहां पर चिन्हित कर लिया गया है। जैसे बीजेपी की तरफ से भी हमला करने वाले चिन्हित रहते हैं। आपने देखा होगा कि शुरुआती जब यात्रा की हुई थी या जब हल्ला बोल रैली दशहरा मैदान में की थी राहुल गांधी ने, तभी से लगातार उन पर हमले शुरू हो गए थे। लेकिन उसके बाद में फिर देखते ही देखते bharat jodo yatra को रिस्पॉन्स मिला, पूरी हवा बदलती दिखाई दी और कांग्रेस के कार्यकर्ता, कांग्रेस के जितने भी तमाम दूसरे नेता हैं, वो सोशल मीडिया पर जमकर एक्टिव हो गए। बीजेपी की तरफ से जैसे ही वार होता है, ये दुगनी ताकत से पलटवार कर देते हैं। कुछ ऐसा ही हुआ केशव प्रसाद मौर्य के साथ, जो उत्तर प्रदेश के उप मुख्यमंत्री हैं। दरअसल भारतीय जनता पार्टी के दिग्गज नेता और उत्तर प्रदेश के डिप्टी सीएम Keshav Prasad Maurya ने कांग्रेस की bharat jodo yatra पर तंज कसते हुए कहा कि श्री राहुल गांधी जी की bharat jodo yatra को जनता का समर्थन नहीं, यात्रा केवल फोटो सेशन बनकर रह गई है। उन्होंने इतनी बात लिखी। केशव प्रसाद मौर्य अपने इस ट्वीट को लेकर कांग्रेस नेताओं के निशाने पर आ गए और इसके साथ ही पार्टी समर्थकों ने भी डिप्टी सीएम को ट्रोल करना शुरू कर दिया। केशव प्रसाद मौर्य के ट्वीट पर पलटवार करते हुए युवा कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष श्रीनिवास बीवी ने अपने ट्वीट में लिखा, आप भी यात्रा में शामिल होकर देख लीजिए, एक स्टूल की व्यवस्था हम कर देंगे। अब आप देख रहे हैं कि तीखे हमले जो हैं वो कांग्रेस की तरफ से ज्यादा हो रहे हैं। ये अंदाज जो है वो कभी राहुल के लिए बीजेपी का हुआ करता था। बीजेपी ने स्ट्रैटेजी समझ ली। सोशल मीडिया पर यात्रा को लेकर अभद्र टिप्पणियां करना या अपमानजनक टिप्पणियां करना ये भारी पड़ सकता है। महिला का हाथ पकड़ के चल रहे हैं या हिजाब वाली बच्ची के ऊपर टिप्पणी करना, टी शर्ट की बात करना, पप्पू कहना राहुल गांधी को, ये सब अब जम नहीं रहा। अब अगर केशव प्रसाद मौर्य ने भी जो लिखा वो बड़ा उन्होंने सोच समझ कर, श्री राहुल गांधी जी, पहले तो आप संबोधन देख लीजिए कि उन्होंने बहुत सम्मान के साथ में ये बात लिखी। ये वही बीजेपी है जिनकी तरफ से आपने युवराज, पप्पू ऐसे कई जुमले सुने होंगे जो राहुल गांधी के लिए इस्तेमाल होते थे, लेकिन अब बड़ी सोच बदली है। इसकी वजह bharat jodo yatra का एक इम्पैक्ट सोशल मीडिया पर देखने को मिल रहा है।
अब इससे उलट कांग्रेस की तरफ से जो वार हो रहे हैं उसमें तंज कसे जा रहे हैं और केशव प्रसाद मौर्य पर ये तंज कसा गया। उत्तर प्रदेश की सियासत को जो समझते हैं वो समझते होंगे स्टूल का मामला क्या है और स्टूल की बात क्यों लिखी गई है। राजस्थान कांग्रेस सेवा दल ने भी अपने ट्वीट में लिखा, केशव जी आप तो अपना स्टूल मजबूती से पकड़े रहिए, कल को वो भी आपसे छीन लेगी भाजपा। छोड़िए पदयात्रा की बात, वो बड़े नेताओं की बात है, आप कहां उसमें पड़े हैं, आप तो स्टूल संभालिए, अगली बार आपके स्टूल को मंच पर भी जगह नहीं मिलेगी। bharat jodo yatra की अपार सफलता को जनता देख रही है। वहीं उत्तर प्रदेश कांग्रेस सेवा दल ने अपने कमेंट में लिखा, बलात्कारियों के साथ फोटो खिंचाने से अच्छा है अपने लोगों के बीच जाकर उनके साथ मिलना जुड़ना, जो कि आप लोगों के बस की बात नहीं है। सुप्रिया श्रीनेत हैं, वो लगातार कांग्रेस की नेता हैं, डिबेट वगैरह में भी आप देखते हैं वो लगातार ट्वीट कर रही हैं, कोई भी ऐसा मामला होता है अच्छा क्वेश्चन मार्क लगाया उन्होंने, तो आप क्यों व्याकुल हो रहे हैं, ट्वीट कर रहे हैं, स्टूल मजबूती से पकड़े रहिए। अब यहाँ पर स्टूल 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 करके लगातार केशव प्रसाद मौर्य को ट्रोल करना शुरू कर दिया कांग्रेस ने। कांग्रेस के नेता हैं डॉक्टर राजेश मिश्रा, उन्होंने अपने ट्वीट में लिखा, स्टूल मंत्री जी को भारत जोड़ो यात्रा फोटो सेशन दिखाई दे रही है तो कैमरा जीवी गुजरात में है या हिमाचल में प्रकाश डालेंगे। कांग्रेस नेता नितिन अग्रवाल ने लिखा, यात्रा में दम है, माहौल है, जनता का हुजूम है, तभी तो फोटो खींच रही है, आप खिंचवा के देख लो, पचास लोग भी नहीं मिलेंगे आपको खुद के राज्य में। राहुल गांधी के नेतृत्व में कांग्रेस पांच महीने की भारत जोड़ो यात्रा पर है। वो कन्याकुमारी से निकले और उनके पीछे एक जन सैलाब चल रहा है, लेकिन उनके हर पहलू, प्रयास और कदम पर बीजेपी की भी बारीक निगाह टिकी हुई है। बीजेपी राहुल की पदयात्रा को लेकर कांग्रेस पर लगातार हमलावर रही है। वहीं कांग्रेस के नेताओं का कहना है कि बीजेपी को कुछ नहीं मिल रहा है तो वो दिन रात कमियां खोजकर राहुल गांधी की छवि खराब करने में लगी है, लेकिन कामयाब नहीं होगी क्योंकि बीजेपी बेनकाब हो चुकी है। अब ये स्टूल मंत्री स्टूल मंत्री क्यों कहा जा रहा है? दरअसल एक तस्वीर वायरल हुई थी जिसमें आपने देखा कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के साथ में केशव प्रसाद मौर्य भी थे और वहां पर वो एक स्टूल पर बैठे दिखाई दिए थे और तभी से बस कांग्रेस ने इसे एक बड़ा मुद्दा बनाया है। हालांकि ये बहुत बड़ा मुद्दा नहीं है, लेकिन केशव प्रसाद मौर्य के लिए भी संघर्ष कम नहीं रहा है। 2022 के विधानसभा चुनाव में सिराथू से वो अपनी सीट हार गए थे। इसके बावजूद उनका कद इससे समझ में आता है कि चुनाव हारने के बावजूद उनका उप मुख्यमंत्री पद बरकरार रहा। दलित वोट बैंक में उनकी अच्छी पकड़ मानी जाती है, लिहाजा केशव प्रसाद मौर्य एक बड़े नेता हैं बीजेपी के लिए, लेकिन इन बीजेपी के इन्हीं बड़े नेता पर लगातार कांग्रेस जो है वो अब हमलावर हो गई। और ये स्टूल मंत्री या स्टूल वाली बात, जैसे ही उन्होंने फोटो सेशन की बात कही, आपने देखा कि अभी तक कांग्रेस कुछ नहीं कह रही थी, लेकिन जैसे ही भारत जोड़ो यात्रा पर जैसे ही टिप्पणी की गई या इसको फोटो सेशन करार दिया गया, वैसे ही पूरा पूरी की पूरी कांग्रेस उतर आई और सोशल मीडिया पर जमकर ट्रोल कर दिया केशव प्रसाद मौर्य को। अब ये चीज देखिए, इस स्ट्रैटेजी की वजह से कांग्रेस पर हमला करने के पहले कई बड़े नेता और दिग्गज सोच रहे हैं कई बार।
कि क्या कमेंट करें, क्या टिप्पणी ना करें, क्योंकि सबके साथ में कुछ ना कुछ चीज़ें जुड़ी रहती है। जैसे ये स्टूल वाला जो मामला है केशव प्रसाद मौर्य के साथ जुड़ा हुआ है, लिहाजा कांग्रेस को एक बड़ा मौका मिल गया उनको ट्रोल करने का। भारत जोड़ो यात्रा के दौरान कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी रोजाना सैकड़ों लोगों से मिल रहे हैं। कांग्रेस के सहयोगी संगठन भी इसमें काफी सक्रिय हैं। भारत जोड़ो यात्रा की कई तस्वीरें और वीडियो सोशल मीडिया पर पोस्ट की जा रही है। कांग्रेस जमीन से लेकर सोशल मीडिया तक इस यात्रा को सफल बनाने के प्रयासों में जुटी हुई है। कांग्रेस की तरफ से इसको लेकर हर स्तर पर इसे सफल बनाने की कवायद जारी है, लेकिन इसकी चर्चाएं कई बार ऐसी नेगेटिव खबरों से, सोशल मीडिया ट्रोलिंग की वजह से भी होती है। कई बार राहुल के स्लिप ऑफ टंग या आपने जैसे हमने शुरुआत में कहा टी शर्ट की कीमत को लेकर निशाना साधा, महिलाओं का हाथ पकड़ने की बात को लेकर निशाना साधा, हिजाब वाली बच्ची पर निशाना साधा, तो ये कई तीर हैं जो सही निशाने पर नहीं पड़े बल्कि उल्टे पड़ गए। पिछले कुछ दिनों से ऐसे कई मौके सामने आए जब बीजेपी ने राहुल गांधी को घेरने की कोशिश की, लेकिन इन सभी मौकों पर बीजेपी के लिए दांव उल्टा पड़ा। राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा पर निशाना साधने के चक्कर में बीजेपी एक के बाद एक कुछ गलतियां करती गई, जैसा कि केशव प्रसाद मौर्य, उन्होंने उठाया इस मुद्दे को और बीजेपी के नेताओं पर भी ये दबाव है कि वो भारत जोड़ो यात्रा पर कुछ ना कुछ टिप्पणी करते रहे, लेकिन जैसे ही वो टिप्पणी करते हैं उसके बाद में एक नया मुद्दा उठ जाता है। तो ये स्टूल मंत्री वाला मुद्दा जो है वो कांग्रेस ने उठा दिया, जमकर सोशल मीडिया पर ये वायरल होने लगा। कांग्रेस पर निशाना साधने के चक्कर में बीजेपी को भी आलोचनाओं का शिकार होना पड़ रहा है, सामना करना पड़ रहा है। राहुल की इस पदयात्रा के अगर बारे में बात की जाए, क्योंकि जो आरोप लगाया फोटो सेशन है, ऐसा देखने को नहीं मिलता है। लोगों का ज़बरदस्त उत्साह है और जहां से भी अभी तक राहुल गुजरे हैं दोनों तरफ सड़कों पर ज़बरदस्त हुजूम देखने को मिलता है। तस्वीरें बहुत स्पष्टता बताती हैं। लोगों में ये उत्साह ज़रूर है कि वो राहुल गांधी से मिले, उनके साथ तस्वीरें खिंचाएं। बच्चे हैं और युवा हैं, खिलाड़ी हैं, सेलिब्रिटीज़ भी आ रहे हैं, सुशांत सिंह भी शामिल हुए हैं, तो ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो शामिल हो रहे हैं। इसको फोटो सेशन बीजेपी ने कहा है, लेकिन इतना भर कहना ये ठीक नहीं होगा क्योंकि फोटो सेशन से आगे की चीज़ दिखाई पड़ती है। ये बात सही है कि राहुल गांधी एकदम एक नए अंदाज में दिखाई दे रहे हैं। वो खुद अब इस गंभीरता को समझ रहे हैं कि लोगों के बीच जाना, मिलना, सड़कों पर पैदल चलना उनके साथ, ये अलग अनुभव होता है, ये आपको अलग ताकत देता है। हज़ारों की तादाद में लोग पदयात्रा में शामिल हो रहे हैं, हर वर्ग के लोग इस पदयात्रा को लेकर ज़बरदस्त उत्साहित दिख रहे हैं। बुजुर्ग बच्चे भी पदयात्रा से जुड़ रहे हैं और राहुल गांधी से मुलाकात कर रहे हैं। राहुल गांधी जिधर से भी गुजर रहे हैं उनका गर्मजोशी से लोग स्वागत कर रहे हैं। तो सिर्फ फोटो सेशन कहना ठीक नहीं होगा। बच्चों में राहुल को लेकर खासा उत्साह है, कई बार वो बच्चों से मिले हैं, फुटबॉल खेलते दिखाई दिए हैं। तो इसमें कोई दो राय नहीं, तैयारियां की जाती हैं। कोई भी पॉलिटिकल पार्टी जब इवेंट करती है, वो किसी का भी हो, चाहे बीजेपी के नेताओं का चाहे कांग्रेस के नेताओं का हो, उसकी तैयारी की जाती है। लेकिन ये बात भी सही है कि राहुल गांधी जब लोगों के बीच में जा रहे हैं तो जैसा सोशल मीडिया पर उनको पोस्ट किया जाता था कि वो लोगों के बीच में जाएंगे तो सिर्फ शायद उनका मजाक ही उड़ाया जाएगा, ऐसी बात बिल्कुल भी देखने को नहीं मिली। लोग उनको पसंद कर रहे हैं, महिलाएं, बच्चे उनके, और ख़ासतौर पर दक्षिण भारत में तो अच्छी खासी लोकप्रियता देखने को मिली।
महाराष्ट्र में है, मध्य प्रदेश में जाना है और मध्य प्रदेश वो जगह होगी जहां से ये समझ लीजिए उत्तर भारत की असली राजनीति की शुरुआत होगी। इस मध्य प्रदेश से ही राहुल गांधी ये साबित करने का प्रयास करेंगे कि उनकी जो इमेज गढ़ी गई, उन्होंने खुद कहा है एक पूरी मशीनरी इस पर काम कर रही थी उनकी इमेज को खराब करने के लिए, लेकिन हकीकत इससे जुदा दिखती है। ऐसे में भारत जोड़ो यात्रा को सिर्फ फोटो सेशन कहना ये ठीक नहीं दिखाई पड़ता। यही वजह रही कि उत्तर प्रदेश के डिप्टी सीएम इस पर जमकर ट्रोल हो गए।
डाउनलोड करें Amar Ujala ऐप और पाएं खबरें लगातार।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।